हेलो फ्रेंड्स में नाम अज इसी सूधिया है और आसम स्रीज शुरू कर रहे हैं एक्सप्रेस जैस की तो हमारे फर्स्ट वीडियो तो आज हम देखते हैं कि हम किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं एक्सप्रेस जैस को अपनी सिस्टम में तो चली मैं यहां पर डी ड्राइब में चला जाता हूं D Drive में चला आता हूं यहां आप टाइप करेंगे गोगल में टाइप किजिएगा एक्सप्रेस इसके दो तरीके हैं हुआ यह सबसे यह इसको आपसे एक उसके बाद हम देखेंगे जनरेटर किस तरह यूज करें तो हमारे पास एक एक application जो requirement हे वह हमारी पास structure साथ ऐसा निस्का नाम होगा MyExpress कुछ भी नाम हो सकता है आप कोई भी नाम ले सकते हैं तो पहले वेगा डायरेक्टरी बना लेंगे तो मैं डायरेक्टरी बनाना जा रहा हूँ माइ एप एकसप्रेस के नाम से तो मैं CD सीडी और कहना का मतलब कि मैं अपने डार्क्री मैंने बनाएती है इसके अंदर आचुका हूँ और यहां मैंने डॉक्मेंट खोला हूँ आप इसको देख सकते हैं यहां से कॉपी पेश्ट भी कर सकते हैं तो मैं यहां से ही कमांड को कॉपी करूँगा जिससे टाइम बच जाए और फिर चला कर देखेंगे तो आप यह डॉक्मेंट पढ़ सकते हैं थोड़ा ठीक से समझ में आ जाएगा कि एक्सप्रेस जेस का हम क्यों यूज करते हैं कि मैं यहां करूँगा NPM इनिट यानि के इनिसलाइश जिससे हमारे पास एक पैकेज डोट जेसन नाम की फाइल जन्रेट होगी और उसमें कुछ लिश्ट होगी पैकेज कुछ पैकेज की कि सबसे पहले आपको यहीं कमांड चलाना होगा अब देखिए यहां हम से अब यह पूछ रहा है कुछ इंफॉर्मेशन ले रहा है पैकेज नेम क्या रखना चाहेंगे वर्जन क्या रखना चाहेंगे तो मैं यहां पर एंटर एंटर करते जाएंगे आप डिफॉल्ट अभी आप प्रक्टिस क्योंकि आप प्रक्टिस में तो आप एंटर करते जाएंगे यहां भी एंटर करना है और एंटर एंटर बागी देखता है क्या होता है और कीवर्ड ऑथर लिख सकते हैं आप कुछ भी मैं अपना नाम दे देता हूं हुआ इसमें अब छогं करते शब्स क्या होगा आप से 8 हैлем डेटा थे इंट्र एंटर्विट्श एंटर्विट हो शक्ते हम इसमें आसानी से मौला बैस में डेटा बैसमें में की time से record में पे कह सकते हैं आप इसमें वैकेंड पर भी काम कर सकते हैं तो देखिए यहां पर यह complete हो गया इतना आप देख सकते हैं आप यहां पर file मैं open कर लेता हूं पहले मैं add कर लेता हूं कि सब्लाइम एडिटर में यूज कर रहा हूं और समय मैं add कर लेता हूं इस फॉल्डर को तो यहां हमारा इस नाम से बनायता है मैंना इसी क्लिक किया तो यह यहां हमारे दिखें फाइल हमारी इनिसलाइज मतलब कह सकते हैं एक जो हमारा package.json है complete हो गया है यहां detail देख रहे ह तो यहां आपको manually करना हुगा जो भी हमें जरूत कोई package है हमें जरूत पड़ेगी तो उसको मैं एक एक करके हैं सेव करना होगा इंस्टोल करना होगा मैं यहां npn install कर लेता हूं जिससे npn इंस्टोल हो जाए npn इंस्टोल एक्सप्रेश सोरी npn इंस्टोल एक्सप्रेश कर देश-डेश सेव कमार्ण चलाता हूं तो आप देख पाएंगे कि यहां जो मेरे package फाइल है देखो इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो गया और यहां आप देख सकते हैं कि जैसे यह package इंस्टॉल हो एक्सप्रेश इंस्टॉल हो रही है और यहां आप लिस्ट में भी देख पाएंगे चेंजेश तो यहां मैं इसको उपन कर लेता हूं यह दिके complete हो गया तो जो भी package होंगे वह यहां लिस्ट में आप देख पाएंगे इस फाइल में तो दोस्तों आप इससे डेटा डिस्प्ले मतलब कहने का मतलब कि डेटा बेस से आप डेटा को डेटा एक्सेस कर सकते हैं बहुत आसानी से एक्सप्रस जैस का यूज करते हैं तो देखिए हैं नो हमने जो यह एंबियम इंस्टोल किया था उसके आप देख सकते हैं पैकेज़ अब यहां में क्या करना होगा जो पैकेज हमें इसको जबनेक्स जो हम तरीका देखेंगे उसमें एक्सप्रस जनरेटर हम जो हम यूज करेंगे तो हममरे पास पर्जेक्ट पूरा प्लिट के हिसाब से प्रजेक्ट आएगा जो रिक्वारेंट होगी फोल्डर हो या दारेक्ट्री या पीजिस हो तो आप यहां दे सकते हैं यह एक तरीका तो यह रहा कि आप एक एक करके उसको इंस्टोल करते जाएं पैकेज को तब हम देखेंगे दूसरा जो मैथरड़ वो क्या है कि चलिए यहां पर टाइप करके लिख सकते हैं इस तरह से कुछ लिखेंगे तो नीचे लिंक ऑपन हो जाएंगे तो वहां से आप एक लिंक पर किलिक करेंगे यहां देख पाएंगे आप आसानी से पढ़ सकते हैं जो कि आपके सिस्टम में इंस्ट्रॉल हो जाएगा आपके डारेक्टरी में तो नहीं हो गए लेकिन इस्टम जो होगा गिलोबली भाँ तो अब इसकी सवायते से आप क्या कर सकते हैं किसी भी ड्रैब में जाकर अपने विंडो बिंदो के कोई भी ड्रैब में आपको जै डी आई जो भी ड्राइब ऊसमें कहीं भी जाएंगे तो आप आसानी से इसकी हेल्फ से आप एक application कि इंस्टोल कर सकते हैं एक कह सकते हैं एक skeleton इंस्टोल कर सकते हैं यह मैं एक सबस्क्रास करूंगो तो ओफशंस देख सकते हैं को अप्राइued लिखा है यह उप्रेट शाब उनको यूँज कर सकते हैं आधि कम अश्यकील करेंगा टैंपलियट इंज तो स्को आधि लिवाशी कीज़न unfun कलिरिए पर मैं नहीं करता हूं एक प्रेस माइन अच ये कह रहे है कर दो इसलिए कह रहा है कि हम आप में शादी इसलिए दिखा रहा होगा फ्र लिखते हूं जड़ा एक्सपरेस मायन है अप्शन तो दिखार रहे तो यह आप document read कर सकते हैं और यहां से आप आसानी से जो कमांड से copy paste कर सकते हैं copy कर सकते हैं यहां से अब दीके मैं चला रहा हूँ यहां पर express-view pug मैं view कौन से युच करने वाला हूँ और उसके आगे मैं नाम लिखूंगा my app यहां से शुरू होता है अब हमारा ठीक है पहले हमने जनरेटर हमने इस्टोल कर लिया गिलोबली अब में यह एक्सप्रेस-view pug हम टेंपलेट लेने चाहरे हैं पाग और उसके आगे जो my app एक्सप्रेस है वह है नाम हमारा डिरेक्ट् कर तो एक तरीका यह है यहां आपको कुछ करने की जुरूत नहीं पड़ी यह अपने आप है सब जनरेट हो गया है पबलीक फोल्डर हो गया है पबलीक फोल्डर में क्या क्या है देखिए सब दिखा रहा है राउट से हैं अब मैं यहां पर cd my app एक्सप्रेस एंटर करता ह है बिगनर के लिए तो बहुत अच्छा है जबकि पहले में ऐसा नहीं था पहले जो आपने तरीका देखा था उसमें आपको एक एक करके जो रिक्वार्मेंट थी प्रोजेक्ट में जो भी जरुवत पड़ती इसको आपको अलग-लग से इंस्टोल करना होता है आप देखे किस तरह से डेटा डिस्प्ले करा सकते हैं किस तरह डेटा एंटर कर सकते हैं डेटाबेस में किस तरह अपडेट है डेट यह सब देखेंगे तो यहां एंप्यम में इंस्टोल कर लेता हूं और जैसी एंप्यम में इंस्टोल करूंगा तो इसमें जो रिक्वार्ड पैकेज होंगे वो सारे उसमें आ जाएंगे और देखिए यहां पर एक हम इसमें चेक कर सकते हैं पैकेज जो डो